सदस्य राकेश जम्वाल जी।
माननीय उपाध्यक्ष महोदय 17 फरवरी 2024 को जो बजट माननीय मुख्यमंत्री जी ने वर्ष 2024 के बजट अनुमान प्रस्तुत करते हुए जो कहा है, उस पर चर्चा के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ। माननीय उपाध्यक्ष महोदय, जहाँ इस वर्ष का, वित्तीय वर्ष का बजट बुक हमारे सामने है, वहीं पिछला जो बजट माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो प्रस्तुत किया है, उसकी कॉपी भी हम लाए हैं, हम उसको भी साथ साथ अध्ययन कर रहे हैं। आज भी जो सदन में विषय आया, जो कांग्रेस का प्रतिज्ञा पत्र 2022 घोषणा पत्र, उस घोषणा पत्र में कांग्रेस के सरकार जब बनी तो मुख्यमंत्री जी ने कहा, मैं हिमाचल प्रदेश के लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि हमारी सरकार पूर्ण निष्ठा के साथ कार्य करेगी। वर्तमान कांग्रेस सरकार की विकास नीतियों को लागू करने के लिए कांग्रेस प्रतिज्ञा पत्र को जो है वो पॉलिसी डॉक्यूमेंट के रूप में अनुसरण किया जाएगा। ये बात हमारी ओर से नहीं, मुख्यमंत्री जी की ओर से पिछले बजट भाषण में मुख्यमंत्री जी ने कहा, और आज जब सदन के अंदर इस घोषणा पत्र की प्रति यहाँ पर रखी गई और उसमें कहा गया, इस घोषणा पत्र में कहा गया है कि सरकार बनते ही कैबिनेट की पहली मीटिंग में एक लाख सरकारी नौकरियाँ दी जाएँगी। और मुख्यमंत्री जी इस बात से पलट गए कि हमने ऐसा कहीं नहीं कहा कि पहली कैबिनेट में एक लाख नौकरियाँ दी जाएँगी, हमने तो रोजगार की बात कही है। और ये हमारे पास उनका जो पिछला, पिछली जो बजट बुक है वो भी हमारे पास है और उसके साथ उनका घोषणा पत्र ये भी हमारे पास है। झूठ की नींव पर ये सरकार कांग्रेस पार्टी हिमाचल प्रदेश में सत्ता में आई, झूठे वायदे किए, घोषणा पत्र को कह रहे हैं कि ये हमारा घोषणा पत्र है, हम तो गारंटियों की बात कर रहे हैं। जब गारंटियों पे आते हैं तो कहते हैं कि हमने ये नहीं कहा कि पहले वित्तीय वर्ष में सारी चीजें लागू करेंगे, हमारी सरकार पाँच साल के लिए। माननीय उपाध्यक्ष महोदय, हिमाचल प्रदेश में ये किस प्रकार की सरकार जो है वो चल रही है, पूरा प्रदेश देख रहा है। जहाँ तक बजट अनुमान प्रस्तुत करते हुए जो मुख्यमंत्री जी को हमने सुना, पुरानी भारतीय जनता पार्टी की जयराम जी की सरकार की जो योजना है, उनका नाम बदला जा रहा है। उनका नाम बदलते हुए उसका श्रेय लेने का प्रयास किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी की जयराम जी की सरकार के समय में अटल आदर्श विद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया था। उसके लिए बहुत जगह काम भी शुरू हो गया था, कुछ जगह ज़मीन ले ली गई, ज़मीन विभाग के नाम हो गई, उसका नाम बदलकर Rajiv Gandhi day boarding school कर दिया गया। पिछले बजट में कहा गया कि पूरे प्रदेश में Rajiv Gandhi day boarding school खोले जाएँगे। आज तक एक भी स्कूल का काम कहीं पर शुरू नहीं हुआ, लेकिन इस बार के बजट में क्या कहा, Rajiv Gandhi day boarding school में ग्रिड से जुड़े हुए रूफ टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्थापित किए जाएँगे। पिछले बजट में कहा स्कूल बनेंगे, स्कूल बने नहीं, लेकिन इस बार कह दिया कि रूफ टॉप सोलर प्लांट जो है वो स्थापित किए जाएँगे। ये किस प्रकार का बजट? हम कोई विशेषज्ञ नहीं है, लेकिन इतना इतनी जानकारी हमको भी है कि बजट में किस प्रकार की योजनाएँ आ रही हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार के समय में जयराम जी ने एक योजना शुरू की थी, अखंड शिक्षा ज्योति मेरे स्कूल से निकले मोती। इस बार नाम बदल दिया गया, कहा अपना विद्यालय मेरा विद्यालय मेरा सम्मान। माननीय उपाध्यक्ष महोदय, इस बजट में क्या नया है? मैं सत्ता पक्ष के मित्रों से भी कहना चाहता हूँ कि सच्चाई आप समक्ष, सदन के समक्ष रखें। योजनाएँ पाँच वर्ष, माननीय मंत्री जी आप बहुत वरिष्ठ सदस्य हैं, मैं आपको भी सुन रहा था, बजट पर बोलने की बजाय आप नेहरू इंदिरा गांधी जी से लेकर पुरानी चर्चा कर रहे थे, लेकिन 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 इस बजट बुक में जो है उस पर भी चर्चा करते तो मुझे लगता है कि ज्यादा अच्छा होता। आप पुरानी सरकार का जिक्र कर रहे हैं, चौदह महीने का समय हो गया माननीय मंत्री जी आपको भी। अब पुरानी सरकार को कोसना बंद करो, अपनी उपलब्धियाँ। पिछले बजट में जो आपने कहा, पिछले बजट में जो आपने कहा उसमें से 80 प्रतिशत जो है वो एक भी बात को पूरा नहीं किया गया और इस बार नया बजट आ गया। पुरानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार के समय में जयराम जी ने जो योजनाएँ शुरू की, आज उन योजनाओं का पता नहीं। मोदी जी ने योजनाएँ, उसमें की सरकार में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जो जनहित में योजनाएँ शुरू की थी, अगर मोदी जी आयुष्मान भारत योजना लेकर आए, उसमें पाँच लाख तक का इलाज एक परिवार के एक सदस्य का पाँच साल तक हो सकता है, उससे जो लोग छूट गए उसके लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार हिमकेयर योजना लेकर आई। आज हिमकेयर योजना की क्या स्थिति है, आज सहारा योजना की क्या स्थिति है? मैं बजट बुक में देख रहा था, उसमें कहा गया है हिमकेयर और सहारा योजना को राष्ट्रीय स्तर के डोमेन एक्सपर्ट की सहायता से आवश्यक सुधार किए जाएँगे।
लोगों का इलाज नहीं हो रहा है। जो हॉस्पिटल इसमें एम्पेनल्ड है, उनको पैसे नहीं दिए जा रहे हैं। 200 करोड़ की राशि अभी भी बकाया है। और सहारा योजना में जो गरीब परिवार के लोग जिनको गंभीर बीमारी हो जाती है, तीन हज़ार रुपया महीने का दिया जाता था, नौ महीने से वो पैसा बंद कर दिया गया देना। ये किस प्रकार की सरकार हिमाचल प्रदेश में काम कर रही है? हम बार बार इसीलिए इस बात को कहते हैं कि मानवीय दृष्टिकोण के साथ भी काम करो। आप हमें कह रहे हैं, क्या वे राजनीतिक द्वेष के चलते काम करते हैं? आप केंद्र ने, मोदी जी ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की, हिमाचल की सरकार ने उसी तर्ज पर मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना शुरू कर दी। आज उस योजना के माध्यम से हज़ारों महिलाओं ने गैस कनेक्शन के लिए अप्लाई किया है, लेकिन उनको गैस नहीं दी जा रही है। मैंने प्रश्न किया था, उसका जवाब आया है। लगभग पंद्रह हज़ार से ज़्यादा परिवारों ने आज भी गैस के लिए इस योजना के अंतर्गत अप्लाई किया है, लेकिन वर्तमान की सरकार ना इस योजना को बंद कर रही है, ना ही चला रही है। इसी प्रकार से हिम केयर योजना, इसी प्रकार से सहारा योजना भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जनमंच शुरू किया था। उस जनमंच के माध्यम से हर व्यक्ति की समस्या का समाधान होता था, उससे उसकी पार्टी नहीं पूछी जाती थी, जाति धर्म नहीं पूछा जाता था। प्री जनमंच के माध्यम से छोटी छोटी जो शिकायतें किसी की नल की, किसी के रेवेन्यू से संबंधित उन सारी समस्याओं का समाधान होता था। लेकिन आपने वो जनमंच बंद करके अब कोई नई योजना शुरू कर दी। सरकार गाँव के द्वार कुछ ऐसा नाम दिया जा रहा है। लेकिन आप कोई नई योजना, अच्छी योजना लेकर आते तो हम इस सदन में मुख्यमंत्री जी को, सरकार को बधाई देते। लेकिन किस प्रकार से, किस प्रकार से आज वर्तमान की सरकार में काम हो रहा है? मंत्री जी अभी बोल रहे थे, माननीय विक्रमादित्य जी पीडब्ल्यूडी मंत्री, मैं उनसे भी पूछ रहा था कि मंडी के लिए आप कुछ नया क्या कर रहे हैं? मंडी के साथ भी भेदभाव करने का काम जो है वर्तमान की सरकार कर रही है। माननीय मंत्री जी, पूर्व की सरकार ने, जयराम जी ने मंडी में सरदार पटेल जी के नाम पर सरदार पटेल विश्वविद्यालय की स्थापना की। इस विश्वविद्यालय में एक कॉलेज जो है एफिलिएट किए गए, लेकिन सत्ता परिवर्तन होते ही इससे वो कॉलेजेस निकालकर आजकल मात्र 46 कॉलेज इस विश्वविद्यालय के अंतर्गत आते हैं। मंडी, कुल्लू, लाहौल, कांगड़ा और चंबा, इन जिलों के कॉलेज, क्योंकि शिमला विश्वविद्यालय के ऊपर जितना प्रेशर हो गया था, विद्यार्थियों के रिजल्ट समय पर नहीं आ रहे थे, एग्जाम कंडक्ट ठीक प्रकार से नहीं हो रहे थे, लेकिन सरदार पटेल विश्वविद्यालय की स्थापना इस नियत के साथ भारतीय जनता पार्टी की जयराम जी की सरकार ने की थी, इसको भी बंद करने का की नियत के साथ सरकार काम कर रही है। इसलिए माननीय मंत्री जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप भी इसमें मदद करें। आपने कहा मैं सच्ची बात कहने में से गुरेज नहीं करता।
आप सच्चाई को सरकार के समक्ष रखें, सदन में कहें, मंडी में शिवधाम की स्थापना की जा रही थी। वो शिवधाम जब पर्यटक मनाली मनाली के लिए जब दिल्ली से चलता था, उसको मंडी में रुकने के लिए कुछ नहीं था, वहाँ पर शिवधाम की स्थापना की जा रही थी, क्योंकि मंडी को छोटी काशी कहा जाता है। माननीय उपाध्यक्ष महोदय, शिवधाम का काम पूरी तरह से बंद पड़ा हुआ है। और आपने कहा, मैं पिछले बजट में देख रहा था, उस बजट में कहा गया कि हर विधानसभा क्षेत्र में एक एक आदर्श स्वास्थ्य संस्थान जो है वो स्थापित किए जाएँगे, आदर्श स्वास्थ्य संस्थान बनाया जाएगा। यह बात पिछले बजट में कही, लेकिन हम देख रहे हैं कि सरकार की स्थिति क्या है। मैंने सदन के अंदर चर्चा में भी कहा कि पिछले बजट सत्र में मैंने पीएसए प्लांट का ज़िक्र किया था कि भारतीय जनता पार्टी की जयराम जी की सरकार ने डेढ़ करोड़ की लागत से वो पीएसए प्लांट स्थापित किया था। उसकी सर्विस करवाने के लिए भी सरकार के पास पैसे नहीं है और वो प्लांट बंद पड़ा हुआ है, उस प्लांट को शुरू नहीं किया जा रहा है। माननीय मंत्री जी यहाँ पर बैठे हैं। मैंने पिछले बजट सत्र में कहा था, आपने एश्योर किया था कि एक सप्ताह के अंदर अंदर उसको चला दिया जाएगा, लेकिन आज भी गैस के सिलेंडर खरीद कर किसको आप लाभ देना चाहते हैं, यह भी आज बहुत बड़ा प्रश्न है। आपने कहा कि हम आदर्श स्वास्थ्य संस्थान बनाएँगे, हमारा मेडिकल कॉलेज नेर चौक, उसकी क्या स्थिति है? वहाँ पर हमारे सुंदरनगर गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज के एलुमनाई एसोसिएशन ने, वहाँ के पूर्व छात्रों ने एक एंबुलेंस 25 लाख से ज़्यादा की लागत की एक एंबुलेंस वहाँ पर डोनेट कर दी। पूर्व की सरकार के समय में उसमें के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी को चाबी दी और वो एंबुलेंस वहाँ पर लोगों की सेवा के लिए उपलब्ध थी। उसका एक्सीडेंट हो गया, उस एंबुलेंस को ठीक करवाने के लिए चार महीने का समय लग गया। जब विधानसभा के अंदर मैंने प्रश्न यहाँ पर किया, उसके बाद उस एंबुलेंस को जो है वो ठीक रिपेयर करवाने के लिए भेजा जाता है। आप बात कर रहे हैं आदर्श स्वास्थ्य संस्थान की, आप बात कर रहे हैं रोबोट सर्जरी की, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ जिस प्रकार से हमारे सत्ता पक्ष।